डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का NCERT का मैथ है, मैथ्स Class 6, अ, तो ये चैप्टर 7 है, एक्सरसाइज 7.1। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10। यहाँ पे क्या कह रहा है, what fraction of these circles have x's in them, जिसमें एक्स दिया हुआ है तो उस सर्कल का क्या फ्रैक्शन होगा। तो टोटल सर्कल कितना हो गया, अ, 4 और 4 8 हो गया, इसका मतलब है कि ये यहाँ पे 8 हो गया, टोटल में 8 हो गया। उसके बाद जो एक्स लगा हुआ है वो कितने हैं, 4, तो 4 ये हो गया 4, तो 4 बाई 8, तो इसका आंसर 10 का आंसर ये हो जाएगा। ये जी क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर 11 लास्ट क्वेश्चन है, Christine received a CD player for her birthday. Christine जो है उसको एक सीडी प्लेयर उसके बर्थडे गिफ्ट के रूप में मिलता है। सी बाउट 3 सीडीज, वह 3 सीडी पहले ही खरीदी थी, and received 5 other as gift, और 5 गिफ्ट के रूप में उसको सीडी मिलता है। What fraction of her total CDs did she buy, तो फिर वो टोटल सीडी के मुकाबले वो जितना खरीदती है उसका फ्रैक्शन क्या होगा। And what fraction he did she receive as gift, और जो उसको गिफ्ट के रूप में मिला है उसका फ्रैक्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसको मैं बोर्ड पे लिख देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 11, वह कितना सीडी खरीदती है, खुद खरीदती है जो, उसको लिख लेते हैं सी बाउट, वो खरीदी है she bought CDs equal to 3, 3 CD पहले से वो खरीद के रखी है और वो रिसीव करती है, मतलब प्राप्त करती है as a gift. She received, received as gifts equal to 5। तो टोटल सीडी कितना हो गया, total CDs equal to 8 हो गया, 5 3 8 हो गया। अब जो है फ्रैक्शन इसको दिखाना है, fraction, fraction of she buys, वो जो खरीदते हैं उसका फ्रैक्शन कितना हो जाएगा, 3 सीडी खरीदती है 8 में से, टोटल में से, तो 3 बाई एट एक हो गया। और fraction, fraction of she receive, वो जितना प्राप्त करती है उसका फ्रैक्शन हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं रिसीव इक्वल टू कितना रिसीव करती है 5, उसको गिफ्ट मिलता है 5, तो टोटल कितना है 8। तो ये दोनों जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्सरसाइज 7.1 पूरी तरह कंप्लीट हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।